नमस्कार आप देख रहे हैं एन भारत समाचार आईये नज़र डालते हैं लिगड की कुछ खास ख़बरों पर प्रदेश इस तरिये तीन दिवसिये कुस्ती प्रत्योगिता का आयोजन जक्तारी में होगा तक पल आजादी के 75 वी वर्ष राट के उपलक्ष में अमरत महुसा पल यूपी इस्चेट कुस्ती प्रत्योगिता आयोजित होगी तीन दिवसिये इस प्रत्योगिता में प्रदेश भर के यूवा पहलवान कुस्ती कलाग के दाव पेश दिखाएंगे इस आयोजर में अलिगर कुस्ती संग की अध्याक्षवा ओलंपिक संग्री की सच्चिव एडवोकेट गीतांजली शर्मा का विशेश योगदान है इनका कहना है कि यूवा खलारी खासकर ग्रामी पत्वाव को प्रोसाहित करना इस प्रत्योगिता का मुख्य उद्देश है उत्तर पर देश कुस्ती अशोशिएशन द्वारा अलिगर कुस्ती अशोशिएशन को अमरत महुस्ता पिच्चतर अंडर 30 सीनिय यूपी इस्टेट कुस्ती पत्योगिता कराने की जिम्मिदारी स्वापी गई है अबर पार्टी सिक्षन होगा 500 से 600 बच्चे कम से कम बॉइस होना और सव के लगव लड़कि लाए इस तरह से 700 का हमारा एक इस्टीमेटित है एक्च्वल हमें जो पता चलेगा वो पता चलेगा हमें जब हमारी बेट कराने के लिए तीम है आ जाड़ी तो एक्जट कब होत अबरेंट्स की रिपोर्टिंग एसोसी इसंगे पास अच्वी एक्टाम बीट ऑच्वार्टी ने दिया है जाड़ी जी के आवान के फ्रत्यों पूरे देजवर में कराई जाड़ी और यूपी सेट कराने का सब भागिया हमें हमें मिला है और वो भी जाओं एर्या में हमे इसे यह एक करा रहे हैं यह हमारी बहुत महिनर को ही हमारी कुछी एसोशियेशन और यहां पर जो सथ्या सेंग जी है बागिया जी इनका और फ्रीशंकर गौर्ड इनकों का और स्रीजी पॉब्लिक स्कूल में जहां पर यह प्रत्यों नहीं लोगों का बहुत ही इसमें यो जाधा पाटी से प्लीट करते हैं हमारे इसाइसे बहुत अच्छे बच्चे हैं जटारी और खेर से ही मिल प्रहवान हमारे निकी हुए और क्योंकि गाउं में गेम्स की बहुत कमी होती है बच्चे भी निकल के आ नहीं पाता है सुबित हाँ अबाग दूसरा उने पता नह ढहने दोन को रिखार, में पयाओं से, कुष्टी प्रतियोगता अब मेड़ मेड़ होंने लगी है और मेड़ भी जी इसी इंट्रणाशनल प्रतियोगता में बाद से, इसनाल प्रतियोगता में और पाटिसिपेट गर सकते हैं